हेलो दोस्तों, मैं abhishek स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel FITT iTi पे। तो काफ़ी सारे लोग हमको जान गए होंगे अब, जो लोग ongc से पहले वेल्डर ट्रेड की तैयारी अच्छे से कर रहे थे तो उन लोगों ने मेरी वीडियो ज़रूर देखी होंगी, और जिन्होंने वीडियो देखी होंगी उनको डेफिनेटली फ़ायदा हुआ होगा और काफ़ी सारे क्वेश्चन वो लोग करके आए होंगे। ठीक है, तो आज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं क्या ongc का जो पेपर हुआ था 27 तारीख को, उसका जो है पेपर हम लोग देखने वाले हैं। जो पेपर के सारे क्वेश्चन हमारे पास एक अच्छे स्टूडेंट हमारे जुड़े रहे हैं, उन्होंने भेजा है पूरा लिख करके, तो वो पूरा हम बताएंगे आपको, उसका आंसर भी बताएंगे, और वो आगे आने वाले आपके drdo एग्जाम के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। ठीक है, क्योंकि देखिए जब पैटर्न चेंज होता रहता है तो नए नए एग्जाम्स के नए नए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हमको सॉल्व करने की ज़रूरत होती है, जिससे कि हमको पता चल सके कि इसमें मार्केट में कौन कौन से क्वेश्चन जो है वो सर्वाइव कर रहे हैं। ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो अभी यहाँ पे जो है इसको हम लोग शुरू करें इस वीडियो को, उससे पहले आप सबको बता दें कि जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं अभी, वो हमारे चैनल के सेक्शन में जाएंगे तो आपको जो है प्लेलिस्ट में जाने के बाद फिटर का, वेल्डर का, टर्नर का, मशीन्स का, सारी ट्रेड की क्लासेज जो है वो शुरू होने वाली हैं 10 सितंबर से drdo के लिए। ठीक है, बाकी अभी वेल्डर थ्योरी का फुल कोर्स जो है हमारी प्लेलिस्ट में आप लोग जाएंगे तो पूरा जो है हमने अपलोड, अपलोड कर दिया है, उसको आप देख सकते हैं। बाकी स्पेशली मैं फिर से जो है drdo की क्लास एकदम शुरू से लेकर के आऊँगा। ठीक है, तो अभी ये लोग जो है आप लोग वीडियो अच्छे से देखिए, एंजॉय कीजिए, और जो इसके साथ में जो ऑब्जेक्टिव मैं नीचे लगाया हुआ हूँ उसको आप अभी देखेंगे तो आपके सारे क्वेश्चन जो है ongc में वहीं से आए हैं। अभी मैं आपको जो क्वेश्चन सारे डिस्कस कराऊंगा उसको आप लोग देखिएगा। ठीक है, उसके बाद ये W W W dot fitt I T I dot com पे आप जाएंगे तो सारी जॉब वगैरह जो भी पीडीएफ होते हैं वो सारी अपडेट आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। मैं धीरे धीरे यहाँ पे जो है एक, आ, आ, एक लोग हैं जो ब्लॉग, ब्लॉगिंग करते हैं, उनको हमने इसमें जो है एक्टिव कर दिया है, तो वह यहाँ पे जो है आपकी सारी इन्फॉर्मेशन वो ऐड कर दिया करेंगे। ठीक है, तो अब जो है हम लोग देखते हैं हमारा जो क्वेश्चन है उसके बारे में। तो ये क्वेश्चन जो है भेजा गया है, कॉपी पे लिख के उन्होंने भे-, भेजा है बहुत अच्छे से, तो उनके लिए उनको जो है बहुत बहुत धन्यवाद है सबसे पहले कि आपने क्वेश्चन भेजा हमारे पास। बहुत सारे लोगों को हमने फ़ोन किया, मैसेज किया, आप लोग क्वेश्चन भेजते नहीं हैं। अभी जिस जब पढ़ना होगा क्वेश्चन देखने की बारी आएगी तो आप लोग बहुत बोलेंगे कि सर हमको क्वेश्चन चाहिए प्रीवियस ईयर का, लेकिन जब आप लोग क्वेश्चन देंगे नहीं तो हमको मिलेगा कैसे। तो चलिए, ये आप देख रहे होंगे ongc welder, ये इन्होंने लिख के दिया है बहुत अच्छे से। तो ongc का वेल्डर का पेपर है, पूरा पेपर डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम लोग कट ऑफ के बारे में बताएंगे कि कितनी कट ऑफ जो है वो आपकी जा सकती है। ठीक है, तो ongc welder trade का ये पेपर हुआ था, जिसमें वेल्डर ट्रेड के जितने भी विद्यार्थी थे वो सारे के सारे क्या थे, एलिजिबल थे। अब यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं सारे क्वेश्चन को बारी बारी से। तो यहाँ पे अभी आप देख रहे हैं ongc welder है, तो इसमें जो पहला क्वेश्चन था आपका, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, पहला क्वेश्चन था in which machine arc blow can not found. तो ये भी हमने आपको बताया था बहुत बेहतरीन तरीके से कि आर्क ब्लो जो होती है, जो आर्क होती है, ठीक है, वो अपने रास्ते से क्या हो जाए, अपने रास्ते से भटक जाए। जैसे मान के चलिए कि जब आप पानी की धार कहीं पे छोड़ते हैं, जब आप पानी की धार जब मोटर से आप कभी पानी लगाते हैं तो वहाँ से पानी क्या होता है, जैसे ही आप पानी प्रेशर मारते हैं तो धीरे धीरे जाता है कुछ दूरी को, उसके बाद क्या होता है वो हल्का सा जो है मुड़ने लगता है। तो वही प्रक्रिया जो है वो आर्क में भी होती है। तो जहाँ से ये मुड़ना स्टार्ट कर देता है उसी को हम लोग आर्क ब्लो बोलते हैं। अगर इसकी परिभाषा के बारे में बात करें तो आर्क ब्लो, आर्क का अपने पथ से विचलित हो जाना ही आर्क ब्लो कहलाता है। तो इसने पूछा था कि भैया ऐसी कौन सी मशीन होती है जिसमें आर्क ब्लो होता ही नहीं है, आपको ये पूछा गया था, ठीक है। तो एसी मशीन जो होती है, यानी एसी वेल्डिंग हम जब भी करते हैं अल्टरनेटिव करंट के द्वारा, तो उसमें क्या होता है कि आर्क ब्लो होता ही नहीं है। तो ये जो है आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि एसी मशीन में आर्क ब्लो नहीं होता है, ठीक है। डीसी में आर्क ब्लो आपका होगा, चाहे आप स्ट्रेट पोलैरिटी यूज करें चाहे रिवर्स पोलैरिटी यूज करें। पोलैरिटी के बारे में भी हमने आपको बताया है, आप पुराने वीडियोस देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग आते हैं जो हमारा दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था वो कहाँ से था, in oxy acetylene flame maximum temperature in which which portion found, यानी कि किस जगह पे जो है वो ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में जो फ्लेम का जो है कौन सा जगह होता है जहाँ पे सबसे अधिकतम तापमान होता है। तो वो ये भी हमने आपको बताया था, जो इनर कोन होता है उसमें कितना होता है, लगभग जो है वो बत्तीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है, ठीक है। ऑक्सी एसिटिलीन, एक ऑक्सी हाइड्रोजन वेल्डिंग होती है, कभी आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकता है ऑक्सी हाइड्रोजन वेल्डिंग। तो ऑक्सी हाइड्रोजन वेल्डिंग का जब भी टेम्परेचर पूछेगा तो वो ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग टेम्परेचर से कम ही रहेगा। तो इसका ऑक्सी हाइड्रोजन वेल्डिंग का जो टेम्परेचर होता है वो होता है 1600 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। और इसका जो होता है वो कितना होता है, 3200 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इनर कोन का सबसे ज़्यादा होता है, ये फ्लेम जो बनती है, आप लोग को याद होगा हमने आपको पूरी थ्योरी में बताया था, जो फ्लेम कुछ इस टाइप से बनती है तो ये इनर कोन होता है, इसका टेम्परेचर बहुत अधिक होता है, ठीक है। उसके बाद in AC transformer machine which what what is frequency, ये जो एसी ट्रांसफार्मर मशीन होती है, तो देखिए क्वेश्चन का अब देखिए भारत में बात हो रही है तो भारत की बात हम लोग अगर करते हैं तो जो एसी ट्रांसफार्मर की जो भी फ्रीक्वेंसी हम लोग यूज़ करते हैं वो 50 हर्ट्ज यूज़ करते हैं। जनरल साइंस के लिए भी आप इसको याद रखिए। कहीं अदर कंट्रीज़ में हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पे 60 हर्ट्ज पे जो है वो सारे फ्रिक्वेंसी पे काम करते हैं ट्रांसफार्मर। अब फ्रिक्वेंसी क्या होती है, एक साइकिल जो होती है ना वो जो है फ्रिक्वेंसी डिनोट करती है, ठीक है। जो साइकिल होती है यानी कि जो करंट होता है वो साठ हर्ट्ज जो है वो वो जो करंट का होता है, ठीक है, करंट की फ्रीक्वेंसी होती है। यहीं पे अगर करंट का वोल्ट पूछा जाए आपसे तो वो आप कितना बोलेंगे, वो 220 से लेकर के 250 तक। कहाँ पे, इंडिया में। जब भी हम लोग को क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इंडिया में ही पूछा जाएगा, आपसे बाहर का नहीं पूछा जाएगा। तो ये जो है ये ये साइकिल के बारे में बताता है फ्रीक्वेंसी, और ये जो है ये करंट होती है, ठीक है। तो ये कितनी होती है, ये 50 हर्ट्ज होती है हमारे इंडिया में, और जो वोल्ट होता है वो कितना होता है, 220 से 250 होता है।
हाँ, उसके बाद what is a consumer electrode in gas metal arc welding machine. तो what is a consumer electrode का क्वेश्चन इन्होंने शायद सही से लिखा नहीं या बता नहीं पा रहे हैं या मेरे समझ में नहीं आ रहा है, ये इसमें पूछना क्या चाह रहा है कि consumer electrode gas metal arc welding में कंज्यूमर इलेक्ट्रोड क्या होता है। तो गैस मेटल आर्क वेल्डिंग में कंज्यूमर इलेक्ट्रोड क्या होता है, ये कंज्यूमर इलेक्ट्रोड अगर ऐसा पूछा जाए तो कंज्यूमर इलेक्ट्रोड वही होता है जो खत्म हो जाए चलते चलते, वेल्डिंग करते करते खत्म हो जाए, कंज्यूम हो जाए, वो कंज्यूमर इलेक्ट्रोड होता है, वही तो होना चाहिए। बाकी आंसर की आप लोग भेजेंगे तो मैं आंसर की का प्रॉपर सॉल्यूशन करवा दूंगा। ये सारे क्वेश्चन जो है अभी मैं आपको करवा रहा हूँ, ये डीआरडीओ के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। उसके बाद एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा आप इसको, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है और ये क्वेश्चन भी हम आपको बता चुके हैं, where wire feed system is required. तो देखिए वायर फीड का जो सिस्टम होता है वो बेसिकली किस में होता है, वो मिग वेल्डिंग में होता है। मिग वेल्डिंग में भाई आपने वायर फीड रोलर देखा होगा, यहाँ से जो हम लोग वायर फीड डालते हैं ये दो रोलर के थ्रू, लेकिन यहाँ पे इस टाइप का कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है आपको। स्पॉट वेल्डिंग हो गई, प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग, इलेक्ट्रॉन। अब देखिए स्पॉट वेल्डिंग हो गई, स्पॉट वेल्डिंग के बारे में थोड़ा सा आपको फैक्ट बता देते हैं। स्पॉट वेल्डिंग में जब भी पूछेगा तो नगेट के बारे में पूछेगा। किसके बारे में पूछेगा, नगेट। अब नगेट क्या होता है, स्पॉट वेल्डिंग बेसिकली होती क्या है, जैसे दो पतली सी प्लेट हो गई ना, तो एक जैसे पंच आप स्टेपलर होता है ना, जिससे आप पिन करते हैं कागज वगैरह, तो उस टाइप का होता है। यहाँ पे आता है और इसके खत से दबाते हैं हम लोग, और यहाँ पे तुरंत क्या है, यहाँ पे छोटी सी वेल्डिंग का निर्माण हो जाता है। तो ये जो होता है ना, यहाँ पे जो मटेरियल डालते हैं हम लोग, इसको हम लोग नगेट बोलते हैं, नगेट, ठीक है। ये डाया ऑफ नगेट वगैरह आप जब जेई या ईएससी गेट की प्रिपरेशन करेंगे तो वहाँ पे आपको निकालने के लिए, लेकिन आपको वहाँ नहीं जाना है। तो ये स्पॉट वेल्डिंग में जब भी पूछेगा तो आपसे किसके बारे में पूछेगा, वो नगेट के बारे में पूछेगा। उसके बाद प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग के बारे में आपको पता ही है कि जो आज इसमें जो है प्लाज्मा होती है, ट्रांसफर प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग होती है, एक नॉन ट्रांसफर होती है, नॉन ट्रांसफर और ट्रांसफर, ठीक है। तो इसमें प्लाज्मा आर्क कटिंग का भी हम लोग उपयोग कर देते हैं, इसमें हम लोग प्ला, हमको प्लाज्मा की जरूरत पड़ती है। इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में जब भी आपको क्वेश्चन आएगा वो आपसे क्या पूछा जाएगा, इसमें वैक्यूम चैम्बर होता है एक, यानी कि निर्वात ट्यूब होता है, निर्वात ट्यूब बोल रहे हैं, निर्वात जो है कक्ष होता है, ठीक है, निर्वात कक्ष होता है या वैक्यूम चैम्बर। वैक्यूम चैम्बर होता है जिसमें क्या होती है, हम लोग इलेक्ट्रॉनिक जो परमाणु ऊर्जा होती है, जो इलेक्ट्रॉन एनर्जी होती है, उसके थ्रू हम लोग हीट को जो है ऊष्मा को पैदा करते हैं और उसी से हम लोग जो है वेल्डिंग करते हैं। लेकिन जो इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग होगा होता है, इसी में जो है हमारा वायर फीड रोलर का यूज़ किया जाता है और यही आपसे पूछा पूछना चाह रहा था, ठीक है। इसके साथ में मिग वेल्डिंग अगर दिया होगा तो ये क्वेश्चन जो है ये कट जाएगा, ठीक है, मिग वेल्डिंग साथ में आपको देगा ही नहीं।
अब इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग क्या होती है, वो हमेशा वर्टिकल पोजीशन में वेल्डिंग करती है, यानी कि खड़ा खड़ा आपको हमेशा वेल्डिंग करना है। जैसे कोई पीस है हो गया, इसमें क्या होता है कि मोल्टन, काफ़ी सारा जो है मोल्टन पूल होता है, तालाब जैसा होता है, यानी कि बहुत लिक्विड फॉर्म है। जैसे आपको कहीं पानी भरना हो गया तो आप गिलास में क्या करेंगे, आप उस गिलास को खड़ी रखेंगे, वर्टिकल रखेंगे, यानी कि ऊर्ध्वाधर रखेंगे। अब अब गिलास में आपको पानी रखना है तो आपको गिलास ऐसे नहीं रखना है। तो इसीलिए इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग में क्या होता है कि हमको पूरा पिघला हुआ जो हमारा मटेरियल डालना होता है, इसके लिए जो है हम लोग इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग को हमेशा कैसे करते हैं, वर्टिकल पोजीशन में करते हैं। तो इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग में जो आपको पूछ सकता है वो वर्टिकल हमेशा आपका रहेगा वर्टिकल, और साथ में क्या होता है, वायर फीड रोलर का भी इसमें यूज किया जाता है, वायर फीड रोलर, ठीक है। तो ये हम आपको सारे फैक्ट्स बताते हुए चल रहे हैं। आई होप आपको अच्छा लग रहा होगा, समझ में आ रही होगी चीज़ें, तो नहीं तो नहीं लगेगा। In plasma arc welding which electrode has been use. अब देखिए इलेक्ट्रोड की जहां कहीं भी बात आए, हमने आपको हर जगह पे कोशिश किया है कि आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट मैं डालूं। मैंने आपको बताया था कि जहां कहीं भी आपको लगे कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, अब जैसे पच्चीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास जो है वो आपका क्या होता है, टेम्परेचर होता है, किसमें, प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग में। तो इतना ज़्यादा गर्म टेम्परेचर हो गया तो यहाँ पे आप क्या यूज़ करेंगे, टंगस्टन यूज़ करेंगे, टंगस्टन जो है यूज़ करेंगे, ठीक है। टंगस्टन के अलावा और भी हम लोग टाइटेनियम वगैरह मिक्स करके कर सकते हैं, बट अगर आपके टंगस्टन रहा होगा ऑप्शन में तो वो बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। हम लोग टंगस्टन को यूज़ कर सकते हैं आराम से। उसके बाद टिग वेल्डिंग में भी हम लोग जो है वो टंगस्टन का यूज़ करते हैं, ध्यान दीजिएगा। ठीक, अब ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है कि आप जो है ऑप्शन इन्होंने नहीं दिया है, बट जो है वो टंगस्टन जो है यहाँ पे हम लोग यूज़ कर सकते हैं प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग में, और साथ साथ जो है वो टिग वेल्डिंग में भी हम लोग करते हैं, ठीक है, क्योंकि टिग वेल्डिंग में नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड हम लोग को यूज़ करना होता है। उसके बाद ये देखिए electron beam welding in which required, अभी हमने आपको ऊपर बताया इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में, तो इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग में जो है आपको दो ही चीज़ें पूछी जाएंगी जब भी पूछी जाएंगी, वैक्यूम चैम्बर के लिए, ठीक है। तो इसमें आपको जो है यहाँ पे आप देखेंगे सबसे लास्ट में हमने आपको बताया कि निर्वात कक्ष या फिर वैक्यूम चैम्बर, तो ये इन्होंने करेक्ट आंसर इनको याद है तो इन्होंने यही लिखा है यहाँ पे। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, electrode is cored in granular flux molten pool, नहीं, नहीं मोल्टेन पूल नहीं होगा, क्वेश्चन इनको लिखने में थोड़ा सा जो है वो आ, हो गया है, पिघला हुआ पूल नहीं होता है। अगर ग्रेनुलर फ्लक्स होगा जब भी, electrode is cored in granular flux, तो जो है वो वहाँ पे मोल्टेन पूल नहीं होगा। ग्रेनुलर फ्लक्स का मतलब ये हो गया कि फ्लक्स जो होता है वो दानेदार फ्लक्स कहाँ पे यूज़ किया जाता है, तो दानेदार फ्लक्स जो होता है वो हम लोग यूज़ करते हैं किसमें, सबमर्ज आर्क वेल्डिंग में।
एस ए डब्ल्यू में। अब सबमर्ज आर्क वेल्डिंग का हमेशा एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग हमेशा वर्टिकल क्षैतिज, क्योंकि उसमें पानी जैसा भरा होता है पदार्थ, ऐसे आपको याद करना है, ऐसी चीज़ें होती नहीं हैं। जब मैं थ्योरी करवाऊंगा तो आपको सारी चीज़ें वहाँ पे कवर करा दूंगा। बट उसमें होता क्या है कि वर्टिकल इसलिए रखा जाता है क्योंकि इसमें जो है लिक्विड टाइप का चीज़ें भरी होती हैं। बट जो आपका सबमर्ज आर्क वेल्डिंग होता है उसमें जो है वो आप जो कंकड़ पत्थर देखते हैं उस टाइप का दानेदार फ्लक्स होता है। आप यूट्यूब पे वीडियो डाल के सर्च करेंगे सबमर्ज आर्क वेल्डिंग कैसे की जाती है तो आप वहाँ पे देखेंगे कि उसके चारों तरफ जो है वो दानेदार जो है फ्लक्स जो है होता है। तो उसको आप जब भी आप ऐसे कर देंगे, वर्टिकल कर देंगे, खड़ा कर देंगे, तो क्या होगा, पूरा दाना गिर जाएगा नीचे। इसलिए सबमर्ज आर्क वेल्डिंग जो होती है वो हमेशा फ्लैट या हॉरिजॉन्टल सतह पे की जाती है। तो ये भी आपको ध्यान देना है। तो ग्रैनुलर फ्लक्स आपको ध्यान देना है सबमर्ज आर्क वेल्डिंग के लिए, ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है डीआरडीओ के लिए भी। या फिर ये वेल्डिंग हमेशा कहाँ की जा सकती है, फ्लैट या हॉरिजॉन्टल, ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद which DC generator is used in DC motor welding machine, तो डीसी पैरेलल और पैरेलल नहीं यूज करते हैं हम लोग। इन्होंने जो है बी ऑप्शन और सी ऑप्शन में थोड़ा सा हमको कंफ्यूज कर दिया, क्योंकि डीसी कंपाउंड हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इन्होंने डीसी कंपाउंड लिखा है और डिफरेंशियल कंपाउंड डीसी मशीन, तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डिफरेंशियल कंपाउंड डीसी मशीन। हाँ, इन्होंने कंपाउंड डाल के यहाँ पे जो है थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया, बट यहाँ पे आपको पूरा नाम हमेशा याद रखना है कि कौन सा जनरेटर हम लोग यूज़ करते हैं, तो वो हम लोग यूज़ करते हैं डिफरेंशियल कंपाउंड डीसी मशीन जो है वो यूज़ करते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आपका जो है वो देख लेते हैं। चैनल पे जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करते रहेंगे, <laughs> अपना अपना धर्म निभाते रहिए। अगला क्वेश्चन है in plasma arc welding which is a maximum. ये सारे क्वेश्चन मैंने करवा चुके हैं। अब या अगर अभी आके नीचे कोई ये कमेंट करेगा कि आपने ये बताया नहीं, अभी जैसे ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं ए डब्ल्यू एस है ना, ए डब्ल्यू एस में भी, भी मैंने आपको बताया है कि जो है ये क्या होता है। तो ये सारे क्वेश्चन हमने करवाए हुए हैं, ऐसा नहीं कि इसमें से कोई क्वेश्चन हमने छोड़ा था। In plasma arc welding which is maximum temperature, तो प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग में मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो 20 से पच्चीस हज़ार तक, अगर सेंटीग्रेड, इन्होंने यूनिट नहीं लिखी हुई है, मैं इसको सेंटीग्रेड मान के चलता हूँ, तो पच्चीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड मैक्सिमम 30 तक जाता है। कहीं कहीं बुक में आपको 50 भी मिलेगा, बट वो नहीं जाना है, वहाँ तक आपको नहीं जाना है। एज पर स्टैंडर्ड बुक मैं आपको बता रहा हूँ, अच्छी अच्छी बुक, मैं काफ़ी सारी अच्छी बुक पढ़ा हूँ प्रोडक्शन की, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की, तो वहाँ पे जो है वेल्डिंग एक छोटा सा चैप्टर होता है। तो आपको पच्चीस हज़ार तक, बीस से तीस हज़ार के रेंज में आपको जो है वो मानना है सेंटीग्रेड में। बाकी फॉरेनहाइट वगैरह में रहेगा तो आप लोग कैलकुलेट कर रहेंगे, ठीक है।
बीस से तीस हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड में होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है आपका, फ्लक्स फॉर्म ऑफ ए डब्ल्यू, अच्छा full form of A W S. तो ए डब्ल्यू एस का यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया है, तो अमेरिकन, अमेरिकन वेल्डिंग सोसाइटी उन्होंने बिल्कुल सही लिखा हुआ है, ये करेक्ट है, ठीक है। ए डब्ल्यू एस का फुल फॉर्म होता है। ए डब्ल्यू एस एक कोडिफिकेशन होता है जिसमें आपको सारे इलेक्ट्रोड वगैरह सारी चीज़ें आपको याद करनी होती हैं। उसके बाद एसिटिलीन केमिकल फार्मूला, ये भी हमने आपको बताया था, सी टू एच टू होता है, ठीक है। Where non consumable electrode is use, तो नॉन कंज्यूमेबल कहाँ पे होता है, गैस मेटल आर्क वेल्डिंग, ठीक है, यानी कि मिग वेल्डिंग में आपका जो है वो प्रयोग होता है। उसके बाद in acetylene gas welding if acetylene is less than oxygen, तो ऑक्सीजन ज़्यादा हो जाएगा तो ऑक्सीडाइजिंग हो जाएगा। ये हमने आपको बार बार बताया है कि जब एक और एक के रेशियो बराबर बराबर हो तो न्यूट्रल होगा, जहाँ कहीं भी ऑक्सीजन ज़्यादा हुआ तो वो ऑक्सीडाइजिंग हो जाएगा। ऑक्सीजन ज़्यादा हुआ इसका मतलब कि सी टू एच टू जो हो गया वो आपका क्या हो गया, वो कम हो गया। और कार्बराइजिंग का मतलब क्या हो गया कि सी टू एच टू आपका जो है वो बढ़ गया और ओ टू जो है वो आपका क्या हो गया, घट गया है। ये आपको ध्यान रखना है। वन एफ स्टैंड फॉर, अब वन एफ क्या होता है ये भी हमने आपको बताया था। आपको जब हमने one G, two G, three G, four G, five G, six G जब बताया था तो हमने आपको वहाँ पे बताया था कि वन जी को वन एफ भी बोला जाता है। तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट वो वन जी पूछना चाह रहा था। तो बेसिकली ये क्या होती है, ये वेल्डिंग करने की पोजीशन होती है, ये वेल्डिंग पोजीशन होती है, ठीक है। तो देखिए वन जी का मतलब क्या होता है, वन जी का मतलब होता है फ्लैट, ठीक है। उसके बाद टू जी का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल, थ्री जी का मतलब होता है वर्टिकल, फोर जी का मतलब होता है ओवरहेड, और उसके बाद फाइव जी का मतलब क्या होता है क्लॉकवाइज, ठीक है। और सिक्स जी का मतलब क्या होता है फोर्टी फाइव डिग्री पे। <laughs> बहुत जल्दी मैं बता दिया, ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ one G, two G, three G, four G, five G और सिक्स जी। ये आपसे डीआरडीओ में पूछ सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले में क्या होगा फ्लैट, ठीक है। दूसरे में क्या होगा हॉरिजॉन्टल, थ्री जी का मतलब क्या होता है वर्टिकल, फोर जी का मतलब क्या होता है ओवरहेड, फाइव जी का मतलब क्या होता है क्लॉकवाइज, और सिक्स जी का मतलब क्या होता है फोर्टी फाइव डिग्री में की जाए वेल्डिंग, सेंटीग्रेड नहीं लगाना है। उसके बाद अब आ जाते हैं हम लोग A W S five point one. अब अब ए डब्ल्यू एस जो है फाइव पॉइंट वन क्या होता है, इसको जब आप इलेक्ट्रोड वाला चैप्टर पढ़ेंगे, आ, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैंने आपको ये चैप्टर नहीं करवाया हुआ था। ये जो आप जब पढ़ेंगे इलेक्ट्रोड कोडिंग, क्या पढ़ेंगे, इलेक्ट्रोड कोडिंग। तो ये क्या होता है, 5.1 क्या होता है, ये बेसिकली जो है वो कार्बन के जो इलेक्ट्रोड होते हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए बताया बनाया जाता है कि जो है यहाँ पे हम लोग कार्बन का जो है यूज़ करेंगे, क्या इलेक्ट्रोड यूज़ करेंगे। तो बेसिकली 5, 5.1, 5.2, 5.3, तो ये जो है आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग टिक करना था। वहाँ पे ऑप्शन में क्या ऑप्शन था ये आपको ध्यान देना चाहिए था, ठीक है। शील्डेड आर्क वेल्डिंग में जो है, आर्क वेल्डिंग में हम लोग या यूज़ करते हैं, तो आर्क वेल्डिंग के लिए जो है वहाँ पे हम लोग कार्बन का यूज़ करते हैं, कार्बन इलेक्ट्रोड का। तो कार्बन इलेक्ट्रोड में ही जो है बहुत सारे इलेक्ट्रोड आ जाते हैं, तो 5.1 जो है वो कई सारे मटेरियल के लिए आइडेंटिफाई करता है, तो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है वहाँ पे टिक करना था। यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन नहीं डिफाइन किया है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। इन थर्मिट वेल्डिंग में केमिकल रिएक्शन होता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि आपको क्लासिफिकेशन के थ्रू जब आप जाते हैं तो थर्मिट वेल्डिंग और गैस वेल्डिंग, ये दोनों वेल्डिंग जो होती हैं ये किसके थ्रू होती हैं, ये रासायनिक रासायनिक वेल्डिंग ही होती है, ये हमने आपको बताया था पहले ही। उसके बाद electrode of arc welding is determined by, electrode of arc welding is determined by diameter of the core wire. हाँ ये हो सकता है। क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इनकम्प्लीट, ऑप्शन इनकम्प्लीट मिल रही है, थोड़ा सा जो है कुछ चीज़ें मिस्टेक हो सकती हैं, तो आप लोग थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। आंसर की आप लोग ज़रूर प्रोवाइड करिएगा हमको। अगला question, in friction welding which is, तो मैकेनिकल फ्रिक्शन, इन्होंने ये जो है सही जवाब लिखा है। इसमें फ्रिक्शन जो हम लोग यूज़ करते हैं वो मैकेनिकल फ्रिक्शन यूज करते हैं। बेसिकली होता क्या है फ्रिक्शन वेल्डिंग में, फ्रिक्शन वेल्डिंग में एक रोटेटिंग स्पिंडल होता है और एक फिक्स स्पिंडल होता है। ये स्पिंडल फिक्स होता है, रोटेटिंग होता है, तो इसी के थ्रू जो हम लोग जो है वो फ्रिक्शन जनरेट करते हैं, तो इसको हम लोग मैकेनिकल फ्रिक्शन बोलते हैं। जब हम आपको आप पढ़ाएंगे फ्रिक्शन वेल्डिंग तो वहाँ पे हम आपको क्लियर कर देंगे चीज़ें। ये चित्र पूछा गया था तो इस चित्र के बारे में क्वेश्चन इन्होंने नहीं लिखा है, बट इस चित्र जो डिनोट करता है वो करता है weld all around, weld all यानी कि चारों तरफ वेल्ड, ठीक है। ये जो है ये प्रदर्शित करता है ये चित्र। अगर इस टाइप से हो गया है आपका चित्र इंडिकेट कर रहा है, तो ये जो है एसएससी जेई में भी जो है ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है पहले। तो चीज़ें जो है थोड़ी सी जो है आपकी अपग्रेड हो रही हैं, तो ये जो है आप लोग इसको देख लीजिए। अब बात करते हैं हम लोग कट ऑफ की। तो पेपर अगर जो लोग मेरा सेक्शन देख के गए होंगे या कहीं से भी पढ़ गए होंगे, पेपर बहुत अच्छा था, बहुत ईजी था। 80-20 का रेशियो था जहाँ तक मुझे बताया गया है, 80 टेक्निकल और 20 नॉन टेक्निकल। तो यहाँ पे अगर मैं कट ऑफ के लिए सेफ स्कोर के लिए तो अगर आप 70 प्लस हैं तो आप मान सकते हैं कि अभी आप जो है, अगर आपके लग रहे हैं कि 70 प्लस, अब देखिए जब तक आंसर की नहीं आ जाती तब तक कट ऑफ का प्रेडिक्शन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट आपको 70 प्लस इसमें लाना ही लाना है, तभी आपका काम बनेगा, ठीक है।
तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। बाकी आंसर की आने के बाद आप हमको जैसे ही आंसर की भेजेंगे, मैं आपको 15 से 20 मिनट में जो है आपको बता दूंगा कि कितनी जो है कट ऑफ इसकी जा सकती है। तो वीडियो अगर पसंद आया हो, चीज़ें कुछ आपकी क्लियर हुई हो, यहाँ पे क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इनकम्प्लीट रहा, इसलिए मेरा जो डिस्क्राइब करने का तरीका यहाँ पे जो है पूरा निखर के नहीं आया है। जो लोग हमसे जुड़े होंगे उनको पता होगा। तो थोड़ा सा जो है आंसर किया जाने के बाद हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी वेल्डर की क्लासेस जो है वो आपको 10-11 सितंबर सितंबर के आसपास जो है मैं शुरू करने की कोशिश करूँगा। तो जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। Thank you.